नमस्कार साथियों, gouravgyandhara में मैं स्वागत करता ही हूं। आज OPD-OBJECTIVE PRASHNA DHARA में आप लोगों का स्वागत कर रहा हूं। गौरव ज्ञान धारा पे अब भी जो है पियोन भर्ती का कुछ समय पहले ही मैंने वीडियो बनाकर दिया आप लोगों को, जो शायद, आप लोगों को सबसे पहले जानकारी मिली होगी इसके जरिए कि सिलेबस की जो रूपरेखा है वो चीज मतलब परीक्षा की स्कीम आ चुकी है और वह चीज आप लोगों को, आप लोगों ने जान ली है। यदि वो वीडियो देख लिया है तो नहीं देखा तो देख लेना, ठीक है। अब विस्तृत सिलेबस आयोग को जारी करने के लिए कहा, आयोग जहां पे मैं शब्द ले रहा हूं ना वहां पे मतलब कि बोर्ड, बोर्ड यानी उसके लिए कर्मचारी चयन बोर्ड है, ठीक है, तो वो देख लेना। ये वीडियो है आप लोगों के, क्योंकि 7300 जो वस्तुनिष्ठ पुस्तक है वो आ चुकी है। बहुत सारे विद्यार्थी इंतजार कर रहे हैं कि सर 7300 प्लस वस्तुनिष्ठ बुक कब आएगी। तो देखो, मैंने कल भी बताया था लाइव क्लास में कि किताब आ चुकी है, क्योंकि कल जयपुर तक, जयपुर में आ गई थी। ये आप मेरे हाथ में देख रहे हो, आप जैसा थंबनेल में है, ये आप लोगों के आ गई है। अब इसके अंदर क्या है क्या नहीं, पेज कैसे है, किसके लिए उपयोगी है किसके लिए नहीं, ये चीज बता देता हूं। देखो, कभी भी जो पुस्तक आती है मेरी, जरूरी नहीं है कि हर विद्यार्थी के लिए वह अनिवार्य ही हो। आप लोगों को यह निर्णय अपने अनुसार लेना चाहिए कि आपकी जरूरत के अनुसार क्या ठीक बैठ रही है, ठीक है, उस टाइम पीरियड में, उस सिचुएशन में आपकी आवश्यकता क्या है उसके आधार पे। तो यहाँ पे जो है ये पुस्तक आप लोग देख पा रहे हो। अब देखो, मैं इसका इंडेक्स बता देता हूं सबसे पहले, फिर इसके पेज बता दूंगा अंदर, इसका कंटेंट बता दूंगा, इसकी प्राइस बता दूंगा, इसके पेज संख्या बता दूंगा। तो यहां से आप लोगों की सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। अच्छा, जो विद्यार्थी ओपीडी पे नए हैं, इस चैनल के बारे में बता दूं कि ये भी गौरव ज्ञान धारा का ही ऑफिशियल चैनल है, ऑब्जेक्टिव प्रश्न धारा, जिसपे आप लोगों के पशु परिचर की कंटिन्यू रिवीजन क्लासेज चल रही है, ठीक है। दोपहर 12 बजे आप लोगों को क्लास आती है और संडे को आती है मिनी मैराथन, यानी कि पूरा रिवीजन होता है। तो मैंने GGD पे पूरा कोर्स करवाया है। अब अपने यहाँ पे छोगाराम जी देवासी सर जो है वो आपका बेहतरीन रिवीजन करवा रहे हैं ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के माध्यम से। तो इस चैनल को भी GGD की तरह ही प्यार देके सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर लेना, ताकि जब भी क्लास आए आप लोगों को समय पे मिले। देखिए, अब ये पशु परिचर के 7300 प्लस प्रश्न है, यानी 7300 भी से भी ज्यादा प्रश्न है। यहाँ पे आप मेरे से तो परिचित हो ही, जिनका विशेष सहयोग रहा है रामनिवास जी सैनी, नरेंद्र सिंह जी भाटी, सी आर देवासी सर, कैलाश जी प्रजापत, और भी हमारे टीम के बहुत सारे मेंबर हैं, जैसे कि मोहन जी देवासी है, रमेश जी सुथार है, और भी सक्रिय मेंबर बहुत सारे जो निरंतर कार्य करते रहते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए जो है पुस्तक अब आ गई है, रेट वगैरह अभी बता दूंगा, पहले इंडेक्स देख लो, ठीक है। सबसे पहले इसके, इसके अंदर आप लोगों को जो नया संशोधित सिलेबस आया था उसके अनुसार ही है पूरी बुक। इसके अंदर आप लोगों को 5 यूनिट उसमें से शामिल करके दी गई है। करंट अफेयर्स की यूनिट इसमें शामिल नहीं है क्योंकि वो अलग से ही पढ़ना होता है, क्योंकि ये इस पुस्तक के साथ में अपडेट करके देंगे वो करंट अफेयर्स पुराना हो जाएगा, वो सेट होती भी नहीं है, ठीक है। करंट अफेयर्स की टेस्ट सीरीज आप लोगों को GGD ऐप पर वैसे ही दे रखी है, तो वहां से भी अभ्यास आप कर सकते हो, ठीक है ना। चलिए अब देखो इसके अंदर क्या है, GK के सारे टॉपिक है। सबसे पहले यूनिट आ गई अपने भारत का राज, राजस्थान का भूगोल, इतिहास, कला, संस्कृति, भारत का जो है वो नहीं है सिलेबस में। तो ये सारे आगे इतिहास, कला, संस्कृति, अब मतलब जो आप लोगों का सिलेबस है एक्चुअल उसके अनुसार ही है, जैसे कि ऐतिहासिक घटनाएँ, स्वतंत्रता आंदोलन और उनसे रिलेटेड मैंने सिलेबस एनालिसिस कर रखा है, तो कौन से टॉपिक में क्या चीज इंडिविजुअल जुड़ी है और कौन सी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कौन सी जुड़ी हुई है वो चीज बता रखी है मैंने। आप लोगों ने नहीं देखा है तो GGD पे जाके सिलेबस एनालिसिस का पहले वीडियो देखना, तो आप लोगों को समझ में आएगा कि ये क्या चीज कैसे है, ठीक है। जैसे कि रंगमंच है तो रंगमंच में लोकनाट्य पढ़ना होता है, ये सारी चीजें आप लोगों को ध्यान में रखना है। इसके अंदर साइंस के भी प्रश्न है आप लोगों के इस पशु परिचर भर्ती के लेवल के अनुसार ही दिए हैं, ठीक है। गणित के भी प्रश्न है वो भी इसके अंदर आप लोगों को दिए गए। पशुपालन जो नया है, ठीक है, जो नए टॉपिक जुड़े हैं वो भी दिए गए हैं। और मैंने आप लोगों को कहा था कि जो नए टॉपिक है, विद्यार्थी अलग से डिमांड कर रहे थे कि सर पशु परिचर की जो पशुपालन वाला सब्जेक्ट है उसकी वन लाइनर अलग से दो। मैंने आपको कहा था कि तिहत्तर सौ आएगी अपने वैसे भी, उसके अंदर ही मैं शामिल कर दूँगा। तो इसके अंदर आप लोगों के नए जो टॉपिक है उनके वन लाइनर्स भी शामिल किए गए हैं, वो मैं बता दूँगा अभी पेज। तो इसमें ये सारे के सारे जो है वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के टॉपिक है, सारे नए पशु कृषि, कुक्कुट पालन वगैरह सब कुछ ले लिया अपन ने, ठीक है, चरवाहे वगैरह सारा सब कुछ है। और इसके साथ ही मैंने आप लोगों को बताया था ये विविध वाले भी लिए अपन ने, अति महत्वपूर्ण प्रश्न भी लिए, संभावित प्रश्न भी लिए, बने हुए प्रश्न भी लिए हैं, पशुपालन से संबंधित अन्य जानकारी जो वन लाइनर्स के रूप में वो भी लिए, पशुओं के बाह्य अंग की जानकारी जो चित्र के साथ है वो भी लिए है, ठीक है। तो ये तो रही आप लोगों के इंडेक्स की बात। अब आप लोगों को कुछ पेज बता देता हूं ताकि आप लोगों को आइडिया आ जाए कि इस बुक में है क्या और क्यों विद्यार्थी इंतजार करते हैं। तो देखो, हर पुस्तक के पीछे हम जी तोड़ मेहनत करते हैं और उसका परिणाम है कि आप लोग इतना प्रेम देते हैं। देखो, सबसे पहले मैं GK का पोर्शन बता देता हूं आप लोगों को, मैं शेयर कर देता हूं यहीं पे ताकि आप लोगों को चीजें क्लियर हो, आप लोगों को समझ में आए, समझ में आएगी। उसके बाद में भी मैं यही कहूंगा कि बुक स्टॉल पे जाते हो तो समय लेके उसको देखो चीज को, सिर्फ ये नहीं कि गौरव सर ने बता दी ले लो, जाके देखो कि आप लोगों को लगता है कि हाँ वास्तव में मेहनत की है, ये हमारी जरूरत है तब लेनी है। यदि लगता है कि नहीं हमारी जरूरत नहीं है, या आप लोगों को लगे कि हाँ नहीं इसमें मेहनत नहीं की गई तो मैं नहीं लेनी है, ठीक है, अपने सीधे सीधा सा हिसाब है। तो इसको देखें अच्छी तरीके से। अब जैसे राजस्थान की स्थिति एवं विस्तार, यानी कि व्याख्या के साथ में नए जिलों के अनुसार है, पूरी तरीके से अपडेटेड, ठीक है। तो ये देखो, जैसे प्रश्न पढ़ लिया, इसकी शानदार व्याख्या आ गई, तो मतलब टोटली रिवीजन, टोटल रिवीजन तिहत्तर सौ वैसे भी बहुत DEMANDING रहती है विद्यार्थियों के अंदर, चाहे शिक्षक भर्ती हो चाहे कोई भी भर्ती हो, जितनी भी भर्तियाँ संपन्न हुई है सभी के अंदर तिहत्तर सौ विद्यार्थियों की डिमांड रही है, क्योंकि इसमें बेहतरीन व्याख्या और सीधे सीधे प्रश्न देखने को मिलते हैं। देखो व्याख्या के साथ ही साथ यदि आप देखोगे ना तो चित्र, ग्राफिक्स सभी का जो है समायोजन करके यहाँ पे ये चीज दी जाती है, इसलिए विद्यार्थियों के लिए ये बहुत ही ज्यादा चर्चा में रहती है और पसंदीदा रहती है। देखो सारी की सारी चीज जो है, मतलब जो आप कह सकते हो कि एक कंप्लीट चीज आनी चाहिए जिस तरीके से, वैसे ही है। बाकी आप लोग खुद देखना, देखो गली मान कोई डाकण कहवे नहीं, मार लिखी किताब है तो मैं अच्छी बताऊं, ठीक है, लेकिन थे खुद जाओ भाई बुक स्टॉल और वहां पे जाके आप खुद देखना, तब आप लोगों को पता चलेगा कि हाँ वास्तव में क्या है और क्या नहीं है, ठीक है। तो ये देख लो, ये पूरी तरीके से आप लोगों को दूसरा चैप्टर भी बता देता हूं इसका, तो आपको आइडिया आ जाएगा। ये भौतिक स्वरूप विभाजन, ठीक है, तो इसमें भी सारे के सारे जो है आए हुए प्रश्न भी लिए अपन ने, संभावित प्रश्न भी है, यानी कि लगभग जो है आप लोगों के प्रश्न यहीं से बने बनते हुए दिख जाएंगे आप लोगों को, ठीक है ना। सभी कुछ इसके अंदर आप लोगों को देख लो, सरसरी निगाह मार लो एक बार, ताकि अपना वीडियो लंबा भी नहीं हो, आप लोग देख सको। परीक्षा दृष्टि के माध्यम से जो बने हुए सवाल हैं वो लिए हैं, लेकिन यहाँ पे अपन ने इनको भी अपडेट किया है नए जिलों के अनुसार। तो ये है परीक्षा दृष्टि, इसके अंदर सबसे बेस्ट कॉलम होता है अपनी तिहत्तर सौ के अंदर, जिसमें बने हुए सवाल आ जाते हैं और उसी चैप्टर के जो है अपने को अच्छी तरीके से रिवाइज करने को मिल जाता है। साथ ही साथ यानी कि वन लाइनर साथ ही साथ आप लोगों के आ जाती है, देख रहे हो आप, ये इस तरीके से आती है चीज, ठीक है। परीक्षा दृष्टि के कॉलम सभी टॉपिक में आपके शामिल किए गए हैं, ठीक। तो ये इस तरीके से और देख लो, कुछ पेज आगे के बता देता हूँ थोड़ा सा फास्ट करके। स्टार्ट के दो तीन टॉपिक तो आपने देख लिए, अब थोड़े सी कुछ आगे के देख लेते हैं अपन। ये देखो, ये देखो, मतलब सारे, अब इसके अंदर देखो उपनाम, भौगोलिक उपनाम, तो यहाँ पे भी ये चीज भी सारणी जो जोड़ी गई है, यानी कि कंप्लीट बुक होती है एक तरीके से। परीक्षा दृष्टि कॉलम जोड़े गए हैं आप लोगों के लिए। ज्यादातर प्रश्न तो आपको सीधे परीक्षा दृष्टि कॉलम से ही देखने को मिल जाते हैं, हर चैप्टर में आप लोगों को परीक्षा दृष्टि के कॉलम मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। साइंस के प्रश्न बता दूं, ये तो हो गए इसके, साइंस और मैथ्स के भी बता देता हूं ताकि आप लोगों को और आइडिया आ जाएगा, ठीक है। चलिए सारे ही बता देता हूं एक बार, सारी यूनिट बता देता हूं थोड़ी थोड़ी, आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया अच्छे से आ जाएगा कि क्या चीज कैसे है, ठीक है ना। चलिए, तो ये है आप लोगों की सामान्य विज्ञान। अब विज्ञान के टॉपिक किस तरीके से ऐड किए गए हैं वो आप लोगों को इसमें बता देते हैं, रुकिए। हाँ, ये सामान्य विज्ञान, ठीक है। अब सामान्य विज्ञान, इसमें भी व्याख्या वगैरह सब कुछ आप लोगों के शामिल की गई है, देख लीजिए एक बार अच्छी तरीके से, ठीक है, अच्छी तरीके से जहां जहां यथोचित व्याख्या है, जहां जहां व्याख्या की आवश्यकता है वहां सब जगह जो है व्याख्या भी आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। इस तरीके से ये साइंस के टॉपिक भी इसमें शामिल किए गए हैं, ये देख लीजिए, ठीक है, देखते जाओ।
तो जो विद्यार्थी ये पूछते हैं सर गुरुजी इसके अंदर जो है साइंस है या नहीं है, तो कवर पे लिखा हुआ है, पहले तो वो देख लिया करो, फिर यहाँ पे आप लोगों को ये पता चल गया। चलिए अब आप लोगों को बता देता हूं मैं मैथ्स के भी, ठीक है, मैथ्स बता देता हूं, फिर बताता हूं पशुपालन, और उसके बाद में इसकी रेट बता दूंगा और इसके अंदर पेज कितने हैं वो बता दूंगा, फिर आप लोगों का निर्णय, ठीक है। अभी डेढ़ महीना है, बहुत अच्छी तरीके से आप इसको पढ़ लोगे, ठीक है। अब ऑब्जेक्टिव पढ़ने का ही समय है वैसे भी, तो बहुत अच्छी तरीके से आप इसे पढ़ लोगे। ये देखिए, ये है आप लोगों के मैथ्स से रिलेटेड टॉपिक, ठीक है। समझा भी रखा है साथ ही साथ कि किसे कहते हैं, क्या है उसके अनुसार। फिर यहाँ पे आप लोगों के बेहतरीन प्रश्न और हल भी साथ साथ दिया गया है कि इसका हल क्या है, किस तरीके से है, ये सारी चीजें यहाँ पे दी गई है, ठीक है। फिर आ गए आपके क्वेश्चन, यानी कि पहले आप लोगों को मैटर समझाया गया है इसके अंदर, उसके बाद में आया है आप लोगों के क्वेश्चन, और फिर उस क्वेश्चन की व्याख्या भी है, यानी व्याख्या के हल भी बताया गया है, यानी कि पूरी तरीके से आप लोगों के लिए इजी बनाया गया है। कंसेप्ट भी समझ जाओगे आप, है ना, पैटर्न समझ भी जाओगे, फिर उसके अनुसार वापस आप लोग प्रश्न भी मिला पाओगे। देख लो इस तरीके से प्रश्न शामिल किए गए, व्याख्या बताई गई है, आंसर है तो क्यों है, वो चीज जो है सॉल्यूशन करके बताया गया है। तो इस तरीके से हैं ये मैथ्स के टॉपिक। अब आते हैं जो आप लोगों की सबसे ज्यादा आप लोगों को है कि सर पशुपालन कैसा इसके अंदर जोड़ा गया है, वो बता देता हूं मैं। और पशुपालन में क्योंकि वन लाइनर भी जोड़े हैं आप लोगों के, है ना, तो पशुपालन के वन लाइनर्स कैसे जोड़े गए हैं, चैप्टर के पीछे जोड़े, जो नए चैप्टर हैं उनके जोड़े, सभी के नहीं जोड़े, क्योंकि सभी तो फिर पुराने अपने वैसे भी पढ़े हैं। नरेंद्र सिंह जी भाटी सर ने आप लोगों को करवा भी रखी है, और नए चैप्टर चूंकि नहीं पढ़ा पाए हैं तो वो इसके अंदर दे दिए हैं आप लोगों को, ताकि आप लोग इसमें वन लाइनर भी। अब देखो ये जैसे कि जंतुओं में जनन, संपूर्ण प्रश्न जितने बनते हैं सारे के सारे प्रश्न ले लिए और बेहतरीन व्याख्या के साथ में लिए हैं। देखते जाओ फटाफट, ठीक है। ये आ गया जैसे कि जनन, अब जनन आया, जंतुओं में जनन, ये चैप्टर चल रहा है, ठीक है, ये जंतुओं में जनन वाला। अब देखो, देखते जाओ कि सर वन लाइनर इसके अंदर आपने कैसे शामिल किया। अब जंतुओं में जनन वाला चैप्टर था, उसी के अंदर जो है अगले जैसे ही प्रश्न पूरे हुए ऑब्जेक्टिव, यहाँ पे आगे महत्वपूर्ण तथ्य ये दे दिए हमने आप लोगों को, साथ ही साथ वन लाइनर। जो नए चैप्टर हैं उनके वन लाइनर दिए, सभी के नहीं, क्योंकि नए चैप्टर का ही मैंने बोला था आप लोगों को, तो ये आगे उसके वन लाइनर, ठीक है। अब ये जंतुओं में पाचन, तो पाचन के पहले तो आप लोगों के सवाल है, फिर इनकी व्याख्या है साथ ही साथ, और साथ ही साथ जो है समय बचे आपका, इसलिए उत्तर जो है साथ में ही लिखा गया है, ताकि समय बचेगा, प्रैक्टिस आप लोग सारे प्रश्न फटाफट देख लोगे, क्योंकि समय बचा है कम, ठीक है। फिर आगे इनके अपने वन लाइनर सवाल, ठीक है। तो ये वन लाइनर भी सारांश साथ ही साथ दे रखा है, मतलब जितने नए टॉपिक जुड़े हैं उन सभी के अंदर, ठीक है। मैं कहूँ थाने के मैं वन लाइनर दे दूं तिहत्तर सौ के मैं, तो ये तिहत्तर सौ के अंदर आप लोगों के वन लाइनर्स शामिल कर दी गई। बेहतरीन रिवीजन इनके माध्यम से आपके हो जाएगा।
जीव जंतुओं में श्वसन तो श्वसन के सारे सवाल आ गए पहले, ठीक है? श्वसन के सारे सवाल आ गए, नए चैप्टर पूरे सारे के सारे जुड़े, और फिर उसके बाद में श्वसन के अपने वन लाइनर्स भी आ गए साथ ही साथ, यानी एक तरीके से आप लोगों के कंप्लीट रिवीजन हो जाएगा। पशुओं में रोग वाला चैप्टर है, ये देख लो, मैं इसके अंत में भी ले जाता हूँ क्योंकि अंत में अपन ने कुछ बढ़िया चैप्टर जोड़े हैं आप लोगों के लिए पढ़ने लायक, बढ़िया आनंद आ जाएगा आप लोगों को कि लास्ट में क्या है, विशेषताएं वगैरह सब है, जंतुओं की विशेषताएं वगैरह सारे चैप्टर आ गए इसके अंदर, ठीक है। एंड में लाता हूं मैं आपको। चल भैया चल, और कितने पेज है वो भी बता देता हूं आप लोगों को, और फिर इसकी प्राइस भी आप लोगों को बता दूंगा, आप लोगों के लिए बिल्कुल अनुकूल रखी है, ठीक है। अब ये कौन सा चैप्टर आ गया, पशु कृषि। पशु कृषि आप लोगों को नया लग रहा था, एनसीईआरटी के अंदर ये जो चैप्टर दे रखे हैं उन्हीं में से अपने पूरा का पूरा मैटर तैयार किया गया, क्योंकि प्रश्न आखिर में वहीं से बनने हैं। फिर देखो पशु कृषि है तो पशु कृषि से संबंधित जितना मैटर है वो वन लाइनर में भी मिला है आप लोगों को, ठीक है। अगला कौन सा आ गया, कुक्कुट पालन आ गया। कुक्कुट पालन के बाद आधुनिक विश्व के चरवाहे आ गए, सारे के सारे चरवाहे मैंने पढ़ाया भी है आप लोगों को, ठीक है। चरवाहे मैंने पढ़ाया भी है, इसलिए मैंने चरवा वाले जो है वन लाइनर शामिल नहीं किए, क्योंकि आप लोगों के पेज की भी बचत होगी। चरवा वाली मैंने पीडीएफ टेलीग्राम पे दे दी थी आप लोगों को। अब चलते हैं, ये कौन सा है, ये आ गया वन्य वन्य जीव। देखो वन्य जीव वाला जो चैप्टर है ना, ये वन्य जीव के प्रश्न हो गए। वन्य जीव वाला पूरा चैप्टर जो है नया है ये, तो वन्य जीव का पूरा चैप्टर आप लोगों को शामिल करके दिया। देखो ये पूरा वन्य जीव से रिलेटेड पूरा का पूरा पूरा चैप्टर ही आप लोगों को इसी में शामिल करके दिया, अलग से पुस्तक लेने की आवश्यकता ताकि नहीं पड़े। पूरा वन्य जीव देख लो ये, ठीक है। राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित प्रश्न बन रहे हैं अभी, तो अपने पक्षी अभ्यारण्य आ गए ये, और ये देखो अपने राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित नेशनल पार्क, ठीक है, नेशनल पार्क आए, ये देखो नाम दफा वगैरह अभी बने हैं प्रश्न, है ना, सीईटी के अंदर, तो ये आप लोगों के नेशनल पार्क भी इसके अंदर सारे के सारे आ गए। फिर आ गए यहाँ पे देश व राज्य के संदर्भ में पशुधन शब्दावलियां, तो शब्दावलियों से संबंधित भी अपन ने मैटर दे दिया ताकि यहाँ से भी प्रश्न बनता है तो आप लोग सही करके आएंगे, ठीक है। अंत के चैप्टर देखने आप लोगों के लिए जरूरी है। अब देखो ये ये चीज एक्स्ट्रा दी है हमने, है ना, शब्दावली से रिलेटेड। फिर देखो शब्दावली से रिलेटेड ये सारे के सारे कि भैया आप लोग ये चीजें फटाक से रिवीजन भी कर लो, समझ भी जाओ, देख लो अच्छे तरीके से। मैं स्लाइड से हट रहा हूँ साइड, है ना। देखो ये चीज भी साथ में आपके जोड़ के दी गई है, ठीक है। अब देखो ये शब्दावली से संबंधित हो गया। फिर आया पशुपालन से संबंधित जो है अपने महत्वपूर्ण बिंदु, तो ये अलग से वापस रिवाइज के लिए चैप्टर भी जोड़ा गया साथ में, कुछ भी बाकी नहीं रखा हमने। आगामी परीक्षा में संभावित प्रश्न, ठीक है, तो ये वापस मतलब कंप्लीट प्रश्न मिक्स भी आप लोगों को दिए गए हैं कि ये ये आप लोग वापस पुनः रिवाइज कर लें। फिर आगे आती महत्वपूर्ण विविध, यानी इसको दो पार्ट में दिया अपन ने, पार्ट वन और पार्ट टू, ठीक है। विविध में मतलब और यदि इत्यादि इत्यादि शब्द से कोई बना के दे एग्जामिनर तो भी अपन तैयार रहे, ठीक है। एक एक बार आप पढ़ लोगे तो आप लोगों के दिमाग में जो है वह चीज रह जाएगी। इसके बाद इसके बाद इसके बाद ये चैप्टर है पशुपालन से संबंधित अन्य जानकारियां। अब अन्य जानकारियां वन लाइनर्स के रूप में दी है ताकि आप लोग इन्हें रिवाइज अच्छे से कर सको। देखो ये सारी की सारी वन लाइनर के रूप में देखते जाओ, देख लो, ठीक है। सारणीबद्ध भी है, ठीक है, सारणीबद्ध भी है सारी चीजें। फिर आ गया ये वाला चैप्टर, आप लोग बोल रहे थे कि सर पशुओं के बाह्य अंग, क्योंकि अपनी पशुपालन की अलग से भी किताब आई थी, है ना, लेकिन कई विद्यार्थियों को पता नहीं था तो वो कह रहे थे सर ये चैप्टर, तो मैंने कहा था कि आप लोगों को तिहत्तर सौ में जोड़ के दे देंगे। ये कहाँ पढ़ेंगे सर हम, तो ये एक बार बढ़िया तरीके से इसे देख लेना, ये पशुओं की विशेषताओं से संबंधित टॉपिक में आप इन्हें पढ़ लेते हो तो आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। तो अपन ने पशुपालन की अलग से किताब देने की जरूरत ही नहीं है, तो अपने इसी के अंदर जो है शामिल कर लिया इसी तरीके से। और भी पशुओं के हैं, देख लेना आप। तो ये तो रही अपने बात किसकी, अपने ये चीजें इनके अंदर है। अब यदि इसकी बात करें अपन कि सर देना बुक, इसकी बात करें कि इसके अंदर पेज कितने हैं, ठीक है, पेज इसके अंदर है अपने लास्ट में यदि आप संख्या देखोगे तो पांच ठीक है, ये पांच यूनिट आपके इसके अंदर कितने पेज के अंदर शामिल है, इसके अंदर है पांच पेज है। क्या है ये पेज संख्या, पेज संख्या पांच क्या अब सर इसकी जो है आप प्राइस बता दो कि इसकी प्राइस क्या है, इसका शुल्क क्या है, इसकी रेट क्या है, ठीक है। तो वैसे ये फिक्स प्राइस में है, फिर भी दुकानदार से आपकी अच्छी जान पहचान होती है तो 10 20 30 रुपए कम करके भी दे सकते हैं। इसकी फिक्स प्राइस जो है पहले हमने ज्यादा रखी थी, लेकिन फिर वापस इसको कम किया गया। पूरी प्रकाशक से बात भी की मैंने, हमारी टीम का भी यही मत, मत था कि अपने जो है इसकी जो है कम रखते हैं। पहले इसकी प्राइस हमने एक्चुअल में जो है इसकी प्राइस रखी थी 395, लेकिन इसको फिर कम करके और आप लोगों को ये हमने दी है 350 के अंदर, क्योंकि पेज संख्या ही इसके अंदर पाँच है। और पेज हम अपनी जितनी किताबें आई आप लोगों ने देखा होगा मतलब बहुत बढ़िया पेज क्वालिटी यूज की जाती है। तो ये आप लोगों को जो है कंप्लीट रिवीजन आप लोगों का इससे हो जाएगा। सारी की सारी पांच यूनिट 350 इसकी प्राइस रखी गई है, ठीक है, 350 एमआरपी इसकी रखी गई है। तो ये आपको 350 से ज्यादा कहीं नहीं देना है, कम यदि लगे तो अच्छी बात है, लेकिन 350 से ज्यादा किसी को भी नहीं देना है। अब रही बात कि सर ये ऑनलाइन मिलेगी क्या, तो देखो ऑनलाइन आप लोग बहुत सारी किताबें लेते होंगे, तो सबसे पहले तो आप जिस ऐप से लेते हो वहां से ऑनलाइन सभी जगह मिलती है अपनी किताब, तो वहां से ले लो। दूसरी बात कि आप नहीं लेते हो कि सर आप लिंक दो, तो मैं टेलीग्राम पे जो है तीन चार प्लेटफॉर्म के लिंक दे दूंगा जो ऑनलाइन बुक सेलिंग करते हैं, जो आप लोग उनसे ले सकते हो। लेकिन यदि बुक के ट्रैकिंग संबंधी या कोई इश्यू होता है तो जिस भी लिंक से कर रहे हो उनका प्लेटफॉर्म खुलता है वो, तो वहीं पे उनके जो है तकनीकी टीम के या सहायता केंद्र नंबर हो, फिर उसकी डिटेल या है आपको ट्रैकिंग संबंधी इशू है वो वहां से करना, हमारे चैनल पे या हमारी टेक्निकल टीम को मैसेज नहीं करना है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखें। ऑनलाइन लिंक जो है मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे दे दूंगा, ठीक है ना। तो ये हो गया अपने इसका परिचय। अब बढ़िया आप लोग खुद मार्केट में जाके देखो, बढ़िया डेढ़ महीने का समय है आप लोगों के पास में, अच्छी तरीके से पढ़ो, रिवाइज करो, बहुत आनंद आ जाएगा आप लोगों को ये पढ़ के। इतनी मेहनत इसमें गई गई है तो आपको आनंद आना ही आना है, ठीक है साथियों। चलिए बता दी जानकारी सारी, अब मिलते हैं अपन अगले वीडियो में अगली क्लास के अंदर। तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।